करेंगे कबूत्रों में एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम होती है जिसे एंजल विंग कहते हैं या पर कैंच होना कहते हैं जैसा आप यह से चाइनीज आवल में देख रहे होंगे जब आप उसको देखेंगे एक और से तो उसके आधे पर जो की अच्छे से होने चाहिए इसे एंजल विंग कहते हैं और इसे हिंदी में इसको पर कैंच होना कहते हैं मतलब जैसा खैंची होती है सिसर जब वह दो उसके तुपडे हो जाते है और उसके बीच में ग्यार पाता है सेम उसी तरह से यहां पर आपको कभूतर के विंग्स के अंदर या फंक के अंदर वह ग्यार दिखाए देगा और यहां पर आप गौर से अगर देखेंगे तो आपको यह पता चलेगा कि यहां आपने कई बार देखा होगा अब यह अडल्ट बर्ड हो चुका है इसके इसके अंदर तो कुछ नहीं कर सकते लेकिन आज हम इस वीडियो के जरीय से जानने की कोशिश करेंगे कि यह एंजिल विंग होता किसलिए है इसका ट्रीटमेंट कैसे करना है और क्या कर सकते हैं हम इस इस एज में एंजिल विंग होना स्टार्ट हो चुके हैं अगर आप गौर से देखेंगे तो यह वाला जो पर है यह बाहर आ चुका है मतलब यह जब ऐसे क्रॉस होना है पहरा कैंच होना कहते हैं यह जो बीमारी है यह कोई ऐसी कंडिशन नहीं है कि यह डारेक्ली सिर्स को पता चल जाए कि उसके पास का जो कबूतर का बेच्चा है जो स्क्वाब है वो एंजिल विंग में जा रहा है तो इसको यहीं पर उसको स्टॉप करना चाहिए चलिए आप जानते हैं कि यह किन वजुहात से किस रीजन की वज़े से एंजिल विंग होते हैं और इस का इंजिल विंग या पर कैंच होंगे या नहीं होंगे यह वीजन इसका यह होता है कि जब भी हम अपने कबूतरों को जो डाइट देते हैं उसमें अगर थोड़ा भी अगर मिनरल न्यूट्रियंट का और वाइटमिन का अगर कमी जादी हो जाती है और सबसे बड़ी बात कि यहां पर यह बच्चिछों के अंतर जब आप कार्बो हैड्रेट बहुत जदा और प्रोटिन जद देते हैं और उसके कंपारिजन में जब और जो बोन स्ट्रक्चर है यानि हड्डियों का स्ट्रक्चर है जो डिलॉप हो रहा है उसमें अगर इंबालेंस हो जाता है तो यह क्रॉस हो जना शुरू हो जाते पर यहां पर इत्षर होता यह जो स्ट्रक्चर होता यह जो इनजिल विंग होना शुरू हो जाएगा अब इसका reason यही बता है कि जब आप carbohydrates और proteins जादा दे जते हैं और minerals और vitamins की कमी हो जाती है उसकी वज़े से यह problem होनी शुरू होती है अब इसको करना कैसे है यह कहाँ पर दिखाए देगा बहुत सारे लोग अपने कभूतरों के बच्चों को रोटी के तुकड़े खिलाते हैं जब आप रोटी के तुकड़े खिलाते हैं पर्टिकुलरली यह वो fanciers करते हैं जिनके पास उडान के कभूतर हैं तो उस टाइम पर यहां पर प्रॉब्लम आना शुरू हो जगाती है अब Angel Wing के लिए treatment क्या करना एक डिले है आप इससे पर आप को जैसे हि कि पता चले की यह इसा हो रहा है तो इसका मतलब है आपके जो कभूतरों को जो आप खाना दे रहे हैं जो डाइट है उनकी जो food दे रहे हैं उसमें कुछ problem है यानि वहां पर balance जो diet होनी चाहिए वो नहीं है second thing उसको correction करना बहुत ज़रूरी है इसके साथ साथ तो अब उसको correction कैसे करेंगे क्योंकि आप जो गिहूं जवार और चना मूं मटकी वगरा देते हैं वो तो आप उसको दे ही रहे हैं लेकिन इसके अंदर जो minerals की कमी हो चुकी है उसको पूरा करने के लिए तो इसका mineral balance होना बहुत ज़रूरी है vitamins और minerals का balance होना बहुत ज़रूरी है इसके लिए आपको इन्हें grit देना बहुत ज़रूरी है अगर आप जब भी कभी अपने birds को grits नहीं प्रोवाइड करेंगे तो ऐसे में ऐसी condition का आम होना common है जब आपके पास का diet में imbalance होता है तो उस वज़े से यह हो जाता है अब इसको अच्छे से manage करने के लिए क्या करना चाहिए कि यही जब जैसे पता चले के हमें के हमारे कभूत्रों की diet की वज़े से यह angel wing या पर कैंच होना शुरू हो रहे हैं तो आपने सबसे पहले diet को check करना चाहिए उसमें carbohydrates और protein बहुत ज़रू है साथ ही साथ minerals और vitamins प्रोवाइड करना बहुत जुरू है अभी इसमें हो सकता है कि कौन सा vitamins और कौन से minerals जो function को bones के functions को और muscles के function को atrophy करेंगे यह अभी तक पता नहीं है इसके लिए आपको जो भी ग्रिट अवलेबल होती है ट्रीट्र के यह उम्रभर के लिए इनको breeding के लिए वगड़ा कोई प्रवल्लम नहीं आती है लेकिन यह कबूतर ऊड़ नहीं सकता है यह उडान के कबूतर में होता है तो यह उनके लिए औक प्रव ciert कि ब्रीद कर सकते हैं यह अचको ब्रीडर भी पेर सावित होते हैं बैटर हो यह होगा कि इन्हें ऐसे कभूतरों को अगर आप ब्रीड करना चाहा हैं तो आप इन्हें केज में रखकर ब्रीड करें इनके treatment में बच्पन में ही treatment करना पड़ेगा बड़े जब अडल्ट कबूतर हो जाएगा ऐसे टाइम पर हमें इनका कोई treatment नहीं कर सकते हैं यह उम्र भर के लिए ऐसे ही हो चुका है लेकिन जब कभी कबूतर के बच्चों की age इतनी होती है और आपको समझ में आ रहा है कि यह अगरपूर मात्रा में इनके parents को feed कराना है डेली के time पर देना है और multi vitamins देना शुरू कर देना चाहिए और अकसर ऐसा देखा जाता है कि जैसे ही diet change होती है और things change हो जाते हैं grid देना शुरू करते हैं तो यह कभूतर के बच्चे जो angel wing में convert हो रहे थे वह अपने आप ही ठीक हो जाते हैं उन्हें ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती है लेकिन अगर ऐसा लगता है कि शायद हो सकता है कि यह पूरी तरह से cross wing या angel wing हो जाए उस time पर आपको दूसरा एक काम करना होता है जो आपके पास टिक्सो टेप या पेपर टेप जो एवलेबल रहेग जो कि आपको मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं यह टिक्सो टेप या पेपर टेप यह लेना है आपको और इस बच्चे को जिस तरह से हमने इसका भी angel wing हुआ था और खासतोर से इस वीडियो के लिए हमने इनके पैरेंट्स को जो फीड करा रहे थे उनका ग्रेट देना बंद करवा दिया था हमने तो जिसकी वज़े से इस इस बच्चे के अंदर भी हमें angel wing दिखाई दिया था अब क्या हुआ दोनों साइट से angel wing था हमने क्या किया इसको सिर्फ चार दिन पांच दिन पहले हमने इसे टेप बांद दिया चाहे आप इसको टिक्सो टेप या जो यहां पर लेकर आप उसको अच्छे से बांद दे जैसा यहां पर दिखाई दे रहा है जब आप इसको बांद कर रहे से चार से पांच दिन रख देंगे वो विंग पूरी तरह से स्ट्रेट हो जाएगा और उसके अंदर की जो क्यापसिटी थी जो तेड़ा हो रहा था वो लेकर हो चुका है लेकिन फिर भी फिर भी इसे थोड़ा सा बांदने की जरूरत है मैं आपको आज बता दूंगा कि इनको बांदना कैसे हैं ताकि आप जब भी आपके पास कोई बर्ड को एंजिल विन हो जाए या पर कैंच होना शुरू हो जाए आप इसको पकड़ें यह ऐसे करके चार दिन पहले ही बांद चुके हैं जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहां पर और इसको ऐसे पकड़ें और इसको लपेड़ दे अब इस तरह से यह बांद कर रखें इसको चार पाल दिन और उसके बाद इसको खोल दें जब आप इसको खोल देंगे तब इसके विंग्स पूरी तरह से सीधे हो चुके होंगे पर याद रहे साथी साथ सिर्फ बांदने से नहीं चलेगा साथी साथ इन्हें ग्रिट देना मत भूलें जैसे जैसा आप इनको ग्रिट प्रोवाइड करेंगे यह वैसे अपने आप ही ठीक होना शुरू हो जाएंगे तो फ्रेंड्स मैं उमीद करता हूँ कि आज के इस वीडियो में भी आपको काफी इन्फॉर्मेशन मिली होगी कि एंजिल विंग किस वज़े से होते हैं और उसको दुरूस कैसे किया जा सकता है उसका ट्रीटमेंट क्या है अगर आपको यह इन्फॉर्मेशन अच्छी झाल